Welcome back to my channel easy learning hundred percent. तो स्टूडेंट, आज मैं टेक्स्ट बुक का टॉपिक लेकर आई हूँ नियर फार। ओके, तो इस मैथ्स में, स्टैंडर्ड फर्स्ट मैथ्स में हमें जो सीखना है कॉन्सेप्ट वो है नियर और फार। तो चलिए आप लोग को पहले कॉन्सेप्ट बता देती हूँ <clears throat> कि नियर क्या होता है और फार क्या होता है। तो देखिए, नियर का मतलब होता है स्टूडेंट पास में। ओके, अगर कोई चीज़ आपके पास है तो हम उसे कहेंगे कि वो चीज़ हमारे नियर है। ओके, और कोई चीज़ आपसे दूर है तो आप उसे कहेंगे कि वो चीज़ हमसे फार है। Okay, like see, if I am standing here, अगर मैं यहाँ पे हूँ तो ये एलिफेंट मेरे से नियर है बट ये ट्री मेरे से फार है। ओके, लाइक स्टार हमसे फार है, मून हमसे फार है, सन हमसे फार है, सब दूर दूर है ना, तो ये फार हो गया। ठीक है, आपके पास क्या है, बुक्स है, तो आप बोल सकते हो कि book near me. Okay, this book is near me, ये बुक जो है मेरे पास है। ओके, नियर है। तो नियर का मतलब पास, नज़दीक, और फार का मतलब दूर। ठीक है बच्चों, तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। तो चलिए इसे एग्जाम्पल के थ्रू हम पिक्चर्स के थ्रू देखते हैं। देखिए, यहाँ पर एक बच्ची है जो कि देखिए यहाँ पर टॉय कार ली है और उसकी डॉल इससे काफ़ी दूर है यहाँ पर। तो आपको क्या बोला है, the dash is near Rama. Okay, इस बच्ची का नाम रमा है, तो इस रमा से कौन सी, कौन सा टॉय इसके नियर है, तो कार। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है the car, C A R car is near Rama and the doll is far from Rama. देखिए डॉल कितनी दूर है इससे, है ना, फार है, so far from Rama. I hope इसको आप एग्जाम्पल के थ्रू और इस पिक्चर्स के थ्रू आपको कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं। यहाँ पे तो काफ़ी पिक्चर्स हैं, काफ़ी लोग हैं। डॉग है, एक आदमी देखिए वाटर लेके जा रहा है, फिर बॉय है, फिर उसकी मदर उसमें से वाटर निकाल रही है। ओके, यहाँ पे लिखा भी है सेव वाटर, एक मैसेज भी हमको दे रहा है कि पानी बचाना है। तो चलिए <clears throat> इसमें क्या पूछा है देखते हैं। Who is the nearest to the well. आपको वेल दिखाई दे रहा है। First of all student, well मतलब होता है कुआं। देखिए ये वेल है, इसे हम हिंदी में कुआँ कहते हैं और इंग्लिश में वेल कहते हैं। ठीक है, तो who is nearest to the well, आपको पूछ रहा है इस वेल से नियरेस्ट। अभी देखिए बहुत सारे लोग हैं ना, वैसे तो बॉय भी नियर है बट नियरेस्ट बोला। नियरेस्ट मतलब सबसे, मैंने बोली, मैंने आपको पहले भी बोला था कि ई एस टी एस्ट लगता है, मीन्स दो से ज़्यादा चीज़ों में कंपैरिजन होता है। तो यहाँ पे बहुत लोग हैं, तो फिर हम यहाँ पे देखिए दो ही चीज़ था तो नियर वर्ड आया था देखिए, बट यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं तो नियरेस्ट वर्ड आया है। मीन्स इस वेल से सबसे ज़्यादा पास में कौन है, तो ये वुमेन दिख रही है आपको। ओके, तो वुमेन तो को कहीं कहीं स्कूलों में वुमेन लिखाया जाता है, कहीं कहीं पे आंटी लिखाया जाता है। Okay, A U N T Y aunty. So आप वुमेन भी लिख सकते हैं, आंटी भी लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको ये लिखना है। फिर है who is the farthest from the well. देखिए who is the farthest from the well well से दूर कौन है स्टूडेंट तो आपको नज़र आ रहा है कि वेल से दूर कौन है। आप ध्यान से देखिए। देखिए, मैंने आपको बताया जैसे कि यहाँ पे देखिए फार का मतलब होता है दूर। अभी आप बोलेंगे यहाँ तो फार तो नहीं है, यहाँ पे है फारदेस्ट ओके फारदेस्ट का मतलब सब में से दूर ओके मैंने दो से ज़्यादा चीज़ों में जब कंपैरिजन होता है उसको फारदेस्ट बोलते हैं, ठीक है? तो सबसे फारदेस्ट कौन है? यहाँ पे सबसे दूर, देखिए कुएँ से सबसे दूर एक डॉग खड़ा है, दिख रहा है आपको? सबसे लास्ट यहाँ पे वेल है, वेल के नियर ये आंटी है, आप तो आंटी भी लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे वुमेन भी आपको लिख के दे देती हूँ। वो मैन ओके वुमेन ओके तो या तो आप वुमेन लिखें या आंटी, आपके स्कूल में जो भी लिखाया जाए, कहीं कहीं आंटी आंटी भी लिखाते हैं, कहीं कहीं वुमेन लिखाते हैं, आंटी भी लिख सकते हैं, okay. So who is the nearest to the well? Women, okay. और who is farthest from the well? Well से सबसे दूर कौन है? तो डॉग। दिख रहा है आपको डॉग सबसे दूर है, तो ये आपको याद रखना है, फारदेस्ट मीन्स सबसे दूर, ओके। दो से ज़्यादा चीज़ों में कंपैरिजन होगा तो फार का फारदेस्ट हो जाएगा और नियर का नियरेस्ट हो जाएगा। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये topic बहुत ही अच्छी तरीके से, तो आप इसको अच्छे से समझिए। अब नेक्स्ट topic पे चलते हैं। नेक्स्ट topic है Left राइट, ओके स्टूडेंट। तो छोटे से topic था इसलिए मैंने सोचा ये भी इसमें कवर कर लेती हूँ। तो देखिए आपकी दोनों हाथों को रखिए, Left हैंड कौन सा होता है? ये साइड वाला Left होता है और ये साइड वाला राइट होता है, ओके। आप ऐसे देख सकते हैं ये राइट है और ये Left एरो है, ठीक है। Left hand right hand, left arrow right arrow, ये है हमारा Left एरो और ये है राइट एरो, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि एक रास्ता दिया है, ओके, यहाँ पे रास्ता है, ये कार जा रही है तो इसको टर्न Left बोला, मीन्स Left मुड़ जाओ। तो आप कहाँ पे मुड़ोगे? ये यहाँ पे, क्योंकि ये हमारा Left साइड है। फिर ये कार को राइट जाना है तो टर्न राइट लिखा है, तो देखिए ये यहाँ से राइट मुड़ जाएगी। बस इतना ही हमारा Left और राइट का कॉन्सेप्ट है। बहुत ही छोटे से topic है इसलिए मैंने दोनों कवर कर लिया है। आई होप आपको Left राइट समझ में आ गया होगा स्टूडेंट। सो यहाँ पे जो है मैं ये वीडियो एंड करती हूँ। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।